हेलो गाइस गाइस स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर थ्री जिसका नाम है कैपिटल स्ट्रक्चर। जैसे मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड वीडियो में बताया था कि हम कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले वो थियोरेटिकल है या फिर प्रैक्टिकल है, हम उस चैप्टर के बारे में जानेंगे, उसका थियोरेटिकल एस्पेक्ट की एक्चुअल में वो चैप्टर है क्या। ठीक है, कैपिटल स्ट्रक्चर का मैं आपको मतलब बताता हूँ नॉर्मल लैंग्वेज में। तो ये क्या होता है, जैसे कि आपका एक बिजनेस है, ठीक है, उसमें ये देखा जाता है कि जो उसके अंदर कैपिटल लगी हुई है जिससे बिजनेस चल रहा है, ठीक है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, यानी कि उसके अंदर क्या क्या है। आपके पास इक्विटी है, प्रेफरेंस है, डेप्ट है, प्रेफरेंस कैपिटल हो गई आपकी, इक्विटी और प्रेफरेंस हो गई, डेप्ट है या डिबेंचर है या फिर क्या है उसके अंदर, मतलब जिस जिस चीज़ का वो मिक्सचर होगा उसको बोला जाएगा आपका कैपिटल स्ट्रक्चर। ठीक है, इसी को बोलते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर। इसमें हम सीखेंगे कि अगर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कैपिटल है, आपके पास इक्विटी भी है, प्रेफरेंस भी है, डिबेंचर भी है, डेप्ट भी है, टर्म लोन भी है, बैंक लोन भी है, कुछ भी है, ठीक है, उसकी कॉस्टिंग कैसे निकालेंगे कि आपके ऊपर weighted average cost of capital यानी कि ओवरऑल कॉस्ट कितनी पड़ रही है आपकी बिजनेस में, ठीक है, वो सब निकालना हम इस चैप्टर के अंदर सीखते हैं। ठीक है, ये ऑलरेडी आपने किया हुआ ये चीज़ आपको पता होगी, लेकिन फिर भी मुझे बताना जरूरी था ताकि आपको एक बेसिक आइडिया लग सके कि इस चैप्टर के अंदर क्या है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Capital structure can be defined as mix of various types of capital acquired by the firm to finance its operations and assets. Capital can be divided broadly as debt capital, preference capital, equity capital and retained earning. समझ गए, ये चीज़ मैंने आपको समझाई है। अब आता है सेकंड है जो आपका ये आता है ऑपरेटिंग लेवरेज। देखो मेनली क्या होगा, जो ये आपका ऑपरेटिंग लेवरेज है ना, ये, ये आपसे पूछा जाएगा सही मायने में आपके प्रैक्टिकल पार्ट में कि ऑपरेटिंग लेवरेज कैलकुलेट करो, फाइनेंशियल लेवरेज कैलकुलेट करो, कंबाइंड लेवरेज कैलकुलेट करो। आप फर्स्ट टाइम तो पढ़ नहीं रहे, इसलिए मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ इसको कि आपसे कैसे पूछ सकता है। ठीक है, ऑपरेटिंग लेवरेज का मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। ऑपरेटिंग लेवरेज कैलकुलेट करने का मतलब है हम कैलकुलेट करते हैं company's ability to pay its fixed operating cost. ठीक है, फाइनेंशियल में हम कैलकुलेट करते हैं कि जो उसकी फाइनेंशियल्स यानी कि जो जो इसने फाइनेंस किया हुआ है, फाइनेंस किया हुआ है अपने बिजनेस को चलाने के लिए, जैसे डेप्ट हो गया, ठीक है, तो उसको पेइंग करने की कैपेसिटी, ठीक है, उसको बोलेंगे आपका फाइनेंशियल। और कंबाइंड का मतलब हो गया दोनों कॉस्ट को पे करने की कैपेसिटी कंपनी की। ठीक है, अब मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि देखो जो मैंने देखो आपको बताया, आपने इस चीज़ के बारे में कुछ और सुना होगा कि ये चीज़ ये होती है, लेकिन जो उसका क्रक्स है ना मेन, वो यही है कि डोल में हम सीखते हैं company's ability to pay its fix cost, ठीक है, फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट, ठीक है। फिर डीएफएल का मतलब यानी फाइनेंशियल लेवरेज का मतलब होता है company's ability to pay its fix, fix फाइनेंशियल कॉस्ट, ठीक है, डन। और कंबाइंड लिवरेज में आपकी दोनों कॉस्ट, जो आपकी operating cost plus financial cost, उनको पे करने की कैपेसिटी फर्म की कितनी है, ठीक है मेरे भाई, क्लियर। चलो, Operating leverage can be defined as company's ability to use fixed operating cost to magnify the effect of change in sales on its earning before interest and taxes. ये चीज़ आप समझोगे जब आपको इनकम स्टेटमेंट समझ आएगी। मैं आपको बताता हूँ कहाँ है इनकम स्टेटमेंट, जो आपको मैं आगे बताऊंगा, ठीक है, ताकि आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाए। डोल D F L D C L आप इनकम स्टेटमेंट से कैलकुलेट करोगे। आपको पहली बात तो यार आपको पता होगा, फिलहाल ये फर्स्ट अटैम्प्ट तो है नहीं, ये लास्ट अटैम्प्ट है, यहाँ तक आता है तो सब पता लग गया। अभी तो आप सिर्फ रिवीजन कर रहे हो अपने थ्योरी का, ठीक है। चलो, फाइनेंशियल लीवरेज की बात हो गई, कंबाइंड लीवरेज की बात हो गई, नेट इनकम अप्रोच, ये आपके कैपिटल स्ट्रक्चर की थ्योरी का पार्ट है। देखो मैंने ना एक वीडियो बनाई हुई है कैपिटल स्ट्रक्चर से रिलेटेड, ये थ्योरीज वाली एक अच्छी खासी वीडियो बनाई थी मैंने पिछले अटेम्प्ट में, ठीक है। उसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था ये नेट इनकम अप्रोच भी, नेट ऑपरेटिंग इनकम भी, मोदी, मोदी गिलानी मिलर अप्रोच है वो भी, ठीक है। आप उसको रेफर करना, जिस प्लेलिस्ट में मैं ये वीडियो ऐड करूँ उसी में वो वीडियो आपको मिल जाएगी। अगर आपको थोड़ा जाकर डीपली पढ़ना है, उसका क्रक्स देखना है तो आप वहाँ से देखो। यहाँ इन वीडियोज़ का सिर्फ मोटिव ये है कि आप अपना रिवीजन कर लो, ठीक है। चलो ये सब उसमें आ जाएगी। ऑप्टिमल कैपिटल स्ट्रक्चर, ये आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इसका मतलब क्या होता है? ऑप्टिमल कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब ये होता है कि that level of capital structure at which cost is minimise and return is maximum, यानी कि आपकी कॉस्ट तो कम होगी और रिटर्न मैक्सिमम आ रही है, ठीक है। यही होता है आपका ऑप्टिमल कैपिटल स्ट्रक्चर। इसके लिए फॉर्मूला है V value of firm is equal to no part net operating profit after tax. K का मतलब होता है आपका ओवरऑल कॉस्ट, ठीक है मेरे भाई, क्लियर क्लियर। मोदी गिलानी आप उससे पढ़ना, मैं यहाँ पे खुल के एक्सप्लेन कर नहीं पाऊंगा, वहाँ पे एक्सप्लेन अच्छा खासा किया हुआ है तो उसको, उसको ही रेफर करो, ठीक है, डन। आया अब पहला क्वेश्चन आ गया हमारा, ये रहा पहला क्वेश्चन आ गया। पहला question, how operating leverage and financial leverage are associated with income statement. ये कैसे एसोसिएट करते हैं इनकम स्टेटमेंट से, चलिए देख लेते हैं कैसे करते हैं। पहले आता आपको इनकम, इनकम स्टेटमेंट पता होनी चाहिए। सबसे पहले आता है आपका सेल्स, उसमें से हम सी ओ जी एस काटते हैं। इसके बाद आता है आपका ग्रॉस प्रॉफिट, उसमें से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस घटते हैं, तो उसके बाद आता है आपका ई बी I T. देखो इसको ना दूसरी तरीके से और कैलकुलेट करते हैं। सेल्स, सेल्स तो रहेगा सेल्स, यहाँ पे ये दोनों चीज़ें ना लिख के, या फिर ये तीनों चीज़ें, ये वाली ना, ये वाली तीनों चीज़ें ना लिख के यहाँ पे एक चीज़ लिख देते हैं, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, यही आपने शायद पढ़ा होगा। तब आता है आपका कंट्रीब्यूशन, ठीक है, कंट्रीब्यूशन ये पढ़ा होगा, देखो अच्छा नहीं लिख के जा रहा ना, माइनस फिक्स cost, उसके बाद आता है आपका EBIT। Clear clear? हाँ, इसको इस तरीके से भी प्रेजेंट किया जा सकता है, यानी sales minus variable cost is equal to contribution minus fix cost is equal to EBIT। EBIT में फिर इंटरेस्ट घटेगा, फिर आएगा ईबीटी, फिर माइनस ईबीटी के बाद आएगा टैक्स घटेगा, अर्निंग आफ्टर टैक्स, ठीक है, उसमें से अर्निंग आफ्टर टैक्स के बाद में आपकी जो प्रॉफिट बचेगा उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड घटेगा, तब जाके आपका अमाउंट बचेगा अर्निंग अवेलेबल फॉर इक्विटी। इसको profit for equity share holder ना, इसको हम ई ए ई भी बोलते हैं। और ई ए ई को अगर हम डिवाइड कर दे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से तो आपका निकल के आएगा ई पी एस। ये रहा आपका ई पी एस, ये रहा ई पी एस, ठीक है। यही है आपका इनकम स्टेटमेंट। इसको मैंने बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया उन वीडियोस में, ठीक है। अगर आपको और अच्छे समझने तो आप वहाँ पे जाके उसको देख सकते हैं। Clear clear clear, done. What is the general relationship among operating leverage, financial leverage and the combined leverage of the firm? आपको पता होगा अगर आपने इसका प्रैक्टिकल किया है तो डीसीएल का फॉर्मूला क्या होता है? डीसीएल का फॉर्मूला क्या होता है? डोल इंटू डीएफएल, ये तो होता है। तो मेरी रिलेशनशिप तो अपने आप निकल गई। आप किसी भी एक चीज़ के बारे में आपको पता है तो दूसरे वाले का आप निकाल सकते हो, दो का पता है एक निकल जाएगा, फिर एजम्पशन लेके निकल जाएगा, ऐसे करके इन ये तीनों इंटरलिंक्ड है चीज़ें, ठीक है। चलो देखो ये इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। अब आपको हो गया यार इसको पूरा पढ़ के नहीं बता रहे आप, आप पढ़ोगे ना आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसी चीज़ को एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर मैंने बता भी दिया तो वो चीज़ें कौन सा याद रहने वाली है, और याद भी रही तो ये एक तो चीज़ होती है कि जो बताऊंगा वो याद रह जाए तो आप उससे कुछ भी बना के लिख दोगे। इसमें याद रखने लायक सिर्फ यही पॉइंट है कि इन तीनों की रिलेशनशिप कहाँ से निकल के आती है, यहाँ से निकल के आती है, ये मेन है, ठीक है। इसलिए मैंने ये चीज़ आपको बताई है। चलो, a higher financial leverage better than higher operating leverage, ठीक है। अगर आपको फाइनेंशियल लीवरेज और ऑपरेटिंग लीवरेज क्लियर हो गया तो आप इस चीज़ को पढ़ के यही से आइडिया लगा लोगे कि अगर फाइनेंशियल लीवरेज बेटर है तो, अगर ज़्यादा है तो बेटर कैसे है, ठीक है। Operating leverage indicates the proportion of fixed operating charges. Higher operating leverage indicates higher quantum of fixed operating charges. If a business firm has a lot of fixed cost as compared to variable cost, then the firm is said to be have high operating leverage, ठीक है।
The financial leverage indicates the proportion of fixed financial charges in the form of interest cost. Higher financial leverage indicates higher quantum of fixed financial charges. The, the company can defer or somewhat convince the financial institution and banks to accept the delay in payment, which cannot be possible in the case of provider of operating activities. Hence, we can say that higher financial leverage is better than higher operating leverage. Clear हुआ? यही है, ठीक है। इसको दोबारा पढ़ना और अच्छे से आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। चलो, how do the cost of debt, cost of equity, अच्छा ये cost of equity financial increase from zero with the optimal capital structure, what is the relationship of the firm, the value at the point. सबसे पहली चीज़ जो जो इसमें चीज़ इन्होंने दी हुई है, कॉस्ट ऑफ डेप्ट, ये आपका cost of debt, cost of equity and weighted average cost of capital, आपको इनका इंडिविजुअली पता होना चाहिए, तभी आप इनके बारे में कोई डिसीजन लेके अपने आंसर में लिख सकते हैं। कॉस्ट ऑफ डेप्ट का मतलब आपको पता होगा, जो भी आपने डेप्ट लिया है अपने कैपिटल स्ट्रक्चर में, उसकी अगर कॉस्ट निकालते हैं तो उसको कॉस्ट ऑफ डेप्ट बोलते हैं, ठीक है। उसका फॉर्मूला क्या होता है, I into one minus T upon N P, ये तो होता है। आपने किसी और तरीके से पढ़ा हो लेकिन होता यही है, interest cost divide by N P. Clear. Cost of equity क्या होता है आपका, कॉस्ट ऑफ इक्विटी आपका होता है के ई। ये इसके बहुत सारे फॉर्मूले निकल के आते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे अप्रोच है, लेकिन जो मेनली चलता है वो ये वाला चलता है, D one upon P zero plus G, ये तो चलता है, है ना, हाँ ये चलता है, मुझे भी यही याद आ रहा है, एग्ज़ाम के टाइम पे देखा था, अभी तो मुझे यही याद आ रहा है। चलो एक आता है weighted average cost of capital, इसकी तो पता होगा आपको, टेबल बनती है, टेबल बनती है जहाँ पे हम लिखते हैं सोर्स, एक जगह लिखा जाता है सोर्स, एक आते जगह आता है वेट, ठीक है, एक जगह आती है कॉस्ट, एक जगह वेट इंटू कॉस्ट होता है, और फिर यहाँ पे इनके टोटल होते हैं, फिर ये निकल जाती है। पता है आपको, याद आ जाएगा, आप अपने तरीके से देखना इसको। चलो, what are business risk and financial risk, how does each of them influence the firm's capital structure decision. ये आपको मैं बता चुका, बिजनेस रिस्क का मतलब हो गया आपका ऑपरेटिंग डीओएल, यानी आपका ऑपरेटिंग लीवरेज से related risk, financial risk DFL से रिलेटेड रिस्क, ठीक है। चलो, A firm's stock price is not related to the its mix of debt and equity financing. Do you agree with the statement or give reason? जो ये आपका एम एम अप्रोच है ना, एम एम अप्रोच, इसका कहना ये है कि आपका कोई भी कैपिटल स्ट्रक्चर क्यों ना हो, उसका इम्पैक्ट आएगा ही नहीं आपकी कॉस्ट पे, यानी कि आपके शेयर प्राइस पे उसका कोई भी इम्पैक्ट नहीं आएगा। उसने यहाँ पर ये बात कही हुई है, ठीक है। वो उस वीडियो में आप देखना तो आपको ज़्यादा क्लियर होगी, उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद क्या हो गया, इसके बाद स्टार्ट हो चुके हैं आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। इस तरीके से आपका कैपिटल स्ट्रक्चर का ये पोर्शन यहाँ पे थ्योरी वाला कंप्लीट हो गया। अब आपको हो गया अरे तो कुछ भी नहीं बताया, वह बताया बहुत कुछ है, लेकिन मैंने ये भी साथ में बोला कि मैंने इससे पहले वीडियो बनाई है उसको रेफर कर लेना, ठीक है। यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं है कि मैं और ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट कर रहा हूँ इसी वीडियो में, लेकिन जो मेन मेन चीज़ें थी मैंने यहाँ पर बता दी है। सिर्फ आपका एक पॉइंट मैंने यहाँ पे मिस किया, कैपिटल स्ट्रक्चर की थ्योरी, जिसमें आपके तीन चीज़ आती हैं, net income approach, net operating income approach, M M Modigliani and Miller approach, ठीक है। उसके लिए मैंने वीडियोस बनाई, इसी प्लेलिस्ट में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलो खत्म हो गया ये, अब इसके बाद नया चैप्टर शुरू करेंगे। ऑल द वेरी बेस्ट। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो भाई। All the very best, bye bye. देखो मुझे नया चैप्टर कौन सा आएगा, कैपिटल स्ट्रक्चर के बाद है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ये भी करा दो इसके साथ, नहीं नहीं इसके बाद कराएंगे, क्योंकि इसमें है नहीं ना थ्योरी का इतना ज़्यादा कुछ। कितना है थ्योरी के, हाँ पाँच क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बाद ही कराता हूँ इसको। हम्म, हम्म, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके, बाय बाय।